इस बात की प्रसन्नता है कि बहुत लंबे समय से, कई दशकों से सिरमौर जिला के अंतर्गत गिरिपार के लोग ट्राइबल का स्टेटस मांग रहे थे और उसके लिए संघर्षरत थे। और आज मुझे इस बात को बताते हुए प्रसन्नता है कि इस सारे मामले को जिस प्रकार से हमारे समक्ष वहाँ के जनप्रतिनिधियों ने रखा और ख़ास तौर से जो हाटी कम्युनिटी के लोग हैं, उनकी जो कमेटी बनी हुई है, उस कमेटी ने रखा। उसके पश्चात हमने गंभीरता के साथ इस मामले को लेकर के केंद्र सरकार के समक्ष अपनी बात रखी। मैं आज हृदय से आभार व्यक्त करना चाहूँगा भारत के प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी का, भारत के गृह मंत्री अमित शाह जी का और अपने पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा जी, जिनका भी बहुत महत्वपूर्ण योगदान इस हाटी कम्युनिटी को ट्राइबल का स्टेटस दिलाने में रहा। आज कैबिनेट की बैठक में जो आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की अध्यक्षता में हुई, उस बैठक में निर्णय लेकर के हाटी समुदाय को ट्राइबल का स्टेटस देने का निर्णय हुआ। मैं देवभूमि हिमाचल प्रदेश की समस्त जनता की ओर से इस निर्णय का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ। और मैं सभी जो हमारे हाटी कम्युनिटी के भाई हैं, उनको भी बहुत बहुत बधाई देता हूँ। और वहाँ खासतौर से गिरिपार का जो क्षेत्र है, उसमें दो लाख इक्यावन हजार के लगभग वहाँ की पॉपुलेशन है और जिसमें इक्यानवे हजार चार सौ छियालीस अनुसूचित जाति के लोग भी हैं। और उसी तरह से अभी जो जो क्षेत्र इसमें डाला गया है, जो एरिया इसमें डाला गया है सिरमौर जिला का, उसकी जो अगर पॉपुलेशन के हिसाब से अगर हम देखें तो कुल मिलाकर के एक लाख साठ हजार लोग इसमें अनुसूचित जनजाति के दर्जे में शामिल होंगे। और मैं सभी को एक बार फिर से बधाई देता हूँ, शुभकामनाएँ देता हूँ। और मैंने इस सारे विषय को लेकर के जब राजनाथ सिंह जी गृह मंत्री थे तब भी मैंने उनके समक्ष इस विषय को रखा था। और अभी हाल ही में गृह मंत्री जी से मिलना हुआ था तो गृह मंत्री के समक्ष भी हमने इस विषय को रखा था। आदरणीय प्रधानमंत्री जी से मिलना हुआ था, उनके समक्ष भी इस सारे विषय को रखा था। सबके सहयोग से इस बड़ी उपलब्धि को हम हासिल करने में सफल हुए हैं और सभी सिरमौर वासियों को मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ और शुभकामनाएँ देता हूँ।